Virat Kohli का आया बहुत बड़ा बयान सामने। virat kohli ने बताई अपनी Priorities। किसी भी स्पोर्ट्समैन के लिए उसकी Priorities बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और Priorities के बीच में एक बैलेंस बनाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी स्पोर्ट्समैन के लिए। ऐसे में virat kohli का बहुत बड़ा बयान सामने आया है जहां पे उन्होंने बताया कि उनके लिए टॉप प्रायोरिटी उनकी क्या है। बताएंगे आपको virat kohli ने उस बयान में क्या कहा, लेकिन virat kohli हाल फिलहाल में खबरों में बहुत ज़्यादा रहे हैं क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 बहुत करीब है और virat kohli का एक एक्सपीरियंस कुछ ऐसा है जिसकी टीम इंडिया को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जब बात कॉन्ट्रीब्यूशंस की होती है तो virat kohli का नाम सबसे ऊपर आता है और ऐसे में virat kohli और रोहित शर्मा इन दोनों ने ही अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी आई सीरीज में करीब करीब एक साल बाद टी ट्वेंटी आई फॉर्मेट में करी है वापसी। अब फैन की एक्सपेक्टेशंस एक है कि ना सिर्फ इस सीरीज में बल्कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में भी virat kohli रिप्रेजेंट करे टीम इंडिया को, क्योंकि बैटिंग फॉर्म एक अलग चीज़ है लेकिन एक्सपीरियंस virat kohli के पास कुछ ऐसा है जो कि अनबीटन है। नजरें डालते हैं virat kohli ने Priorities के बारे में बयान में अपने क्या कहा। मेरे लिए फैमिली पूरी तरह से फर्स्ट प्रायोरिटी है। मुझे पता है कि मैं cricket खेलने में बिजी हूँ, लेकिन मैं हमेशा जल्द से जल्द घर वापस आना चाहता हूँ। काम जीवन का हिस्सा है जिसमें बैलेंस बनाना ज़रूरी है। जी हाँ, ये था virat kohli का बयान और virat kohli ने बताया कि फैमिली उनकी टॉप प्रायोरिटी है और कैसे एक स्पोर्ट्समैन के लिए Priorities के बीच में बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ऐसे में हमने virat kohli को बहुत बार देखा है, ज़्यादातर समय वो cricket खेलते हैं और ज़्यादातर टाइम अपना cricket को देते हैं, लेकिन जब भी उन्हें टाइम मिलता है तो फैमिली को टाइम देना विराट बिल्कुल नहीं भूलते। ऐसे में उनकी वाइफ अनुष्का शर्मा भी उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। इनफैक्ट अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकालकर virat kohli के मैचेस में उनको सपोर्ट करने भी उनकी वाइफ आती रहती है। virat kohli का कहना बिल्कुल सही है कि एक स्पोर्ट्समैन को पता होनी चाहिए कि उसकी Priorities क्या है और एक बैलेंस बना के चलना चाहिए, जैसे ये दिग्गज खिलाड़ी बनाते हैं अपनी लाइफ में एक परफेक्ट बैलेंस। बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan Sports। Like share subscribe Toofan Sports.